लोजपा राम बिलास के रास्तिय अध्यक स्री चिराग पास्वान जी, रास्तिय लोक मोर्चा के रास्तिय अध्यक स्री उपेंदर कुसवाह जी, ब्यार सरकार के मानिय मंत्रीगन, श्री विजय कुमार चौधरी जी, श्री मंगल पांडे जी, सुमीत कुमार सिंग जी, एंडिय के उमिदवार श्री अरुम भारती जी, एंडिय के सभी दलों के दिलाध्यक्ष, सभी मानिय सांसत गन, सभी विधायक गन, एंडिय के सभी निता गन, प्रिंट उम इलेक्ट्रोनिक मीडिया के पत्रकार मित्रों, छायकार बंधूं, और इस कारिक्रम में उपस्तित, भारी संख्या में उपस्तित बहनो इवं भाईयों, आज मैं आदर्णिय प्रधान मंत्री जी का, आदर्णिय नरेंद्र मोदी जी का अभिनंदन करता हूँ, उन्होंने चुनाव के सिलसिले में, और यहां पधारे हैं सबसे पहले, और सब लोग इस बात की चर्चा कर रहे थे, तो यहां सबसे पहले आप पधारे हैं, आपका बहुत बहुत अभिनंदन है, आपका बहुत बहुत स्वागत है, और आपने जो कुछ भी काम किया, तो इतना ज़्यादा काम किया है, एक सीर तो हम हर दिन कहेंगे, जन्नायक करपुरी ठाकुर जी को, जो आपने भारत रत्म दे दिया, जो हम लोग मांग करते रहे, आपने इसको दे दिया, इसके लिए मैं आपका विडंदन करता हूँ, और ये कोई भूलेगा नहीं, कि जो उन्होंने काम किया, और उनको आपने भारत रत्म दे दिया, आप जानते हैं, हम लोग तो सुरू से बिहार में जो काम 2005 से सुरू किया, हम लोग तो मिल के न कर रहे हैं, आप कितना बढ़ पहले था, पांच में जब हम लोग लास्क में आये, मतलब छो से सोचिए, उसके पहले साम में कोई घर से बाहर निकल पाता था, आज अपने को बड़ा बड़ा भारी भारी बात करेगा, पंदरा साल तक उन्हों को मौका मिला, अब यहार में क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ और उसका जब हम लोगों को मौका मिला, तो हम लोगों ने क्या क्या काम कर दिया, आप सोच लिए कोई भार से बाहर नहीं निकलता था, आप कितना देर तक लोग लड़का हो, लड़की हो, सब निकलते हैं, अब कैसा हो गया, तो याद करिएगा, कि जितना काम पहले कुछ नहीं था, और पांच के बाद हमीं लोगों ने काम किया है, इसलिए याद रखिएगा जो काम आज तक नहीं किया, आप वो तो जूट पूट के बीच में हम एक बार साथ कर लिये थे, ता जूट पूट के अपना बात करता है, जो काम हमीं लोगों का है, हमीं लोगों का कि पूर दिये अब सब इनके लिए फिर हम लोग साथ हो गएं आप कभी इधर उधर नहीं होने वाले तो जो काम किया है पास से लेकर कि आगे तक और केंदर सरकार में दस साल से हैं आदर ये प्रहान मंत्री जी आप कितना ज्यादा कर रहे हैं आप यहार के लिए भी कितना काम क कितना सब काम किया जा रहा है केंदर सरकार की तरफ से तो इस सोच लिए कि हम लोग राज्य सरकार में काम करते हैं और केंदर सरकार काम करता है और हर जगा के लिए काम करते हैं अब सामने ही ने देख रहे हैं जी कैसा पूल है यह पहले था अब आप पीछे ही नह सामने दे अब कितना ज़्यादा होता था अब याज तक जो करते रहते हैं अब पहले जब था पांस तक तहिंदु मुस्लिम का भी जगड़ा होता था अजब हम लोग आ गए तहिंदु मुस्लिम का जगड़ा भी खतम हो गया इसलिए मुस्लिम समधाय के लोगों को भी कहेंगे कि भू भूलिएगा मत हम लोग जब तक हैं तब तक जगड़ा नहीं और गल्टी करके फिर उसी को दे दीजिएगा फिर जगड़ा सुरू करा देगा इसे याद करिए हम लोग को समाद वहसाब तब के के उत्थान के लिए काम किये तो भूलिएगा मत सब तरह से काम किया पहले ना बच्चा पढ़ता था ना बच्ची तो छोड़ दीजिए आप कितना पढ़ाई शुरू हो गया हर तरह से काम किया गया आप पहले स्वास्त की कोई वेवस्ता थी जी कितना होता था इतना कम और हम लोगों ने जब सुरू किया तो कितने बड़े पैमाने से सरकार की तरफ से सब काम कर दिया गया तफ़ सारा का सारा काम सब तरह से हम लोगों ने पूरा का पूरा किया है तो इसलिए तो हर तरह से तो हम लोग सुरू से ही पांच में आये तो पहला साल दस तक उसके आगे लगातार हम लोग कर रहे हैं ये काम आप फिर जड़ा देख लीजिए 2015 में जो हम लोग ने 7 निस्टे किया अब उसके अंतरगत कितना कितना बड़ास हुआ हर घर नल का जल हर घर पक्की गली नाली सोचाल है और ये भी कर दिया कि जो टोला है उटोलों से ग्रामी नच्छत्रों में जोडने का भी काम किया और 2020 में 7 निस्टे 2 में भी सारा काम किया जा रहा हम लोगों ने पहले भी सरकारी नौकरी 8 लाग के करीब करवाया अब इस बार जो हम लोग कर रहे है कि 10 लाग की नौकरी होगी आज सोच लेजिए 4 हो गया है एक और तुरत होने वाला है 3 का प्रोसेस कल रहा है तो इस तरह से हम लोग नौकरी और लोगों को रोजगार भी दे रहे है 10 लाग रोजगार की बात थी आज भी बड़ी संक्या में लोगों को रोजगार मिल गया तो हम लोग तो एक एक काम कर रहे है और हम लोग तो सुरू से ही नियाय के साथ विकास के सिध्धान पर काम कर रहे है आप कितना ज़्यादा उत्थान हो गिया आप भारी संक्या में लड़कियां भी हैं महिलाएं भी हैं आप कितना हम लोग काम कर दिये जब पहली बार मौका मिला जब चुनाव हुआ तो सबसे पहले बिहार में हम लोगों ने महिलाओं को पचास प्रस्षत पंचायतों में और साथ में नगर निकावे में भी कर दिया तक कितनी बड़ी संक्या में और लड़कियों के पढ़ने का भी कितना इंजाम कर दिया हर तरह से सब काम कर दिया तो एक एक तरह से और जो हम लोग स्वाइंग साहता समूँ हम जब केंदर में थे अब उस समय बाहर जाके देखते थे कि स्वाइंग साहता समूह में और महिलाएं हाबिहार में बहुत कम थी तो जब हम लोग जैसे ही आए छो में ही हमने का ले करके शुरू करा दिया और अब उसका नाम दे दिया जीवी का और उस समय कि जो सरकार थी उलोग भी आये कहे भई बड़ा अच्छा आप काम किये अनाम दे दिया देश भर में आज जीवी का मतलब बिहार में जीवी का आज देश में आज जीवी का यही से काम शुरू कराया और आपको मालूम है 10 लाख 51 जार स्वेंक सहता समू हो गया और एक करोड एक तिस लाख से जादा महिलाएं जीवी का दीदियों के साथ जुड़ गई तो अभी तो हमारे आदर निये प्रधान मंत्री जी बोलेंगे और हम लोग तो आपके लिए सब काम किये हैं चारो तरफ इसलिए हम तो यही कहेंगे कि आपस में प्रेम और भाईचारे का कायम रखिएगा और हम लोग सब दिन हैं और 400 सीट यह सीट भी आप पुरे बिहार के लोगों को कहेंगे सब सीट जितवाईए आइस बार आदर निये प्रधान मंत्री जी फिर से प्रधान मंत्री होंगे लेकिन अब हम लोग का अग्रह यही उमीद है कि इस बार 400 से भी जादा जीतेंगे तो उतना जादा हो करके और खूब काम होगा तो यही हम कहना चाहते हैं तो इसलिए अब सब कुछ बात हो गया तो एक एक तरह से काम हर तरह से आप कितना जादा चारो तरफ केंदर की तरफ से सड़क और पूल का निर्मान कई मेडिकल कॉलेज का निर्मान हो रहा है तो कई तरह से काम हो रहा है और सब के लिए हम आपको आपका नमन करते हैं और इसके बात जो भी काम आप करते रहेंगे करते रहेंगा हम लोग भी मिल करके यहां की सेवा करते रहेंगे और आप जरूर 400 से भी जादा वोट से जित करके आप इस बार और बड़े पैमाने पर सब कुछ होईएगा यही हम कहना चाहते तो आप लोग इस बार को जिताईएगा न जी हाथ उठाएके बतावा हाथ उठाएके बोला कि जिताएगे चलिए आई बीच बार काई यहां बड़े तो नहाथ उठाएगा बहुत बहुत धन्दवाद आपको